हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल आज हम करने वाले हैं इलेक्ट्रिकल मसिन्स का जो टेस्ट सीरीज मैंने डाली थी टेलेग्राम ग्रूप पे उसके सोलिशन्स यहां पर डिसकस करेंगे काफी इंपोर्टेंट है यह क्विज जो मैंने डाली थी इल अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो अभी भी जाकर देख सकते हैं चैनल पर mcq series from dc machine करके तो आज हम डिसकस करेंगे इलेक्ट्रिकल मसिन्स टेस्ट वन के सोलिशन्स यहां पर इसके बाद जो भी इसकी pdf है और उस साथ में dc machines के जो 100 mcq series थी उसकी pdf में telegram group पे डाल दूँगी तो आप वहां से देख सकते हैं तो चलिए start करते हैं आज के लिए अगर आपने अभी तक test नहीं attempt किया है तो अभी भी कर सकते हैं कि काफी important है exam के point of view से तो चलिए हमारा question number one था the current drone by a 220 volt dc motor of armature resistance of 0.5 ohms and back emf of 200 volt is क्या पूछा है current कितनी draw करेगा एक dc motor दे रखी है जिसके अंदर voltage है 220 volt back emf दे रखा है 200 volt और armature resistance दे रखा है तो आपको पता है कि जब dc motor जो होती है lc motor में क्या होता है हमारा हम क्या करते है electrical to mechanical conversion करते है अलेक्ट्रिकल पावर होती है हमारे पास है यहां से हम electrical को यूज़ करके mechanical में ले जाते है ठीक है तो येहां पर क्या करेंगे electrical से mechanical how moving है आपको याद करने का तरीका है क्योंकि आप dc motor PD स कन्फ्यूज हो जाते हैं तो आप किस तरह से याद करेंगे तो याद कर सकते हैं डीसी मोटर में क्या करते हैं एलेक्ट्रिकल सप्लाइ देते हैं और जैसे मोटर हम घरों में यूज कर रहे हैं तो आप याद कर सकते हैं कि clinically से हम उसको start कर रहे हैं और output में हमें क्या कर रहा है कि पाने की supply हम यहां से ले सकते हैं इस तरह से तो आप इस तरह से से याद रख सकते है electrical mechanical अबbly electrical mechanical है तो पहले हम supply देंगे तो हो जाएगा वी फिर क्या होगा वी equal to जो हो जाता है और मेंचर का तो जाएगा आई आर जो जाएगा आई ए आरे प्लस बैकी एमेफ आजाएगा हमारे यहां पर इबीटी के यह इसको यह भी लिख सकते हैं तो यह आपको एक्वेशन याद रखनी है इस तरह के जो भी क्वेशन है डीसी मोटर हो या डीसी जन्रेटर की बात हो इस तरह के question exam में पूछे जाते हैं काफे बार पूछे जाते हैं क्योंकि यह सबसे ज़्यादा simplest question है तो आपको अगर equation पता है DC motor की किस तरह से लिखते हैं DC generator की basic equation कैसे लिखते हैं तो यहां से solve कर सकते हैं आप ठीक डीसी motor में यह होता है और यह इसकी equation है तो वी क्या दे रखा है आपको 220 वोल्ट दे रखा है यहां पर तो यहां से वी लिखे 220 आई हमें दे नहीं रखा आई तो find out करनी है न रिजिस्टेंस दे रखा है 0.5 ohms प्लस back EMF क्या दे रखा है आपको 200 वोल्ट तो यहां से आप क्या कर सकते आईए की value find out कर सकते हैं यहां से तो यहां से आईए निकाल लेजिए आईए की value यहां पर आ जाएगी आपके 40 ampere तो option 1 जो है correct answer हो जाएगा काफी easy question है क्योंकि आपको सिर्फ equation में याद में रखनी है उसके बाद आप इसको solve कर सकते हैं असानी से ठीक है next question देखते हैं the dummy coils in DC machines are useful to dummy coils के बारे में मैंने पहले भी बताया आपको mcq series जब करी थी वहां पर सारे जितने भी questions थे मैंने हर एक question को बिल्कुल basic तरीके से discuss किया है आपके साथ वहां पर हर एक चीज उस question से related कि किसी भी question में कितनी भी terms हो वो सारी terms वहां पर explain करी है मैंने आपको तो dummy coils हमने वहां पर पढ़ी थी फिर से question कर लेते dummy coils किसलिए यूज में लेते हैं तुम टू मेंटें mechanical balance of our measure option D जो है इसका correct answer हो जाएगा next question देखते हैं in a DC machine for the same value of flux Z and N which one of the following statement is correct तो flux है Z के आपको number of conductor और N के है speed है आपकी कौन सा statement correct है तो option A है armature EMF is more in wave winding than with lap winding second armature EMF is less with wave and more with lap third armature EMF depends on whether the machine is running as a motor or generator armature EMF is same as long as the flux density in the air gap remains the same तो आपको पता है कि EMF का formula किस तरह से लिखते हैं आप तो EMF का formula अगर आपको नहीं याद है तो आप याद कर सकते हैं तो यह लिखते हैं पीफाइड अपोन 60 और यह एक है नमरों parallel paths तो यहां पर अगर flux density remains same की बात करें तो यहां कुछ भी नहीं आता motor is in machine is running as a motor or generator तो यहां पर motor की तरह work करो या generator की तरह work करो हमारी सारी चीज़े कुछ भी चेंज नहीं होने वाला है और मेंचर यह मेंफ लैस विद वैव और मोर विद लैप अब आपको पता है पहली बात तो आपको मैंने लैप और वैव वाइंडिंग के बार में पढ़ा दिया था mcq जहां पर discuss किये थे कि वैव वैव वैंडिंग क्या होती है high voltage low current winding होती है और lap winding होती है high current low voltage winding तो अगर आपको इतना सा याद है तो आप यहां पर option टिक कर सकते हैं दूसरा यह है कि वैव वैंडिंग जो होता है उसके अंदर number of parallel path कितने होते हैं fix होते है ठीक है वैव वै winding में क्या होते है number of parallel path जो होते हैं कितने होते है equal to P number of poles के equal ठीक है तो इसी तरह देख सकते हैं आप अगर poles की बात करें अगर four number of poles है तो आपका A4 हो जाएगा lap winding के लिए और wave winding के लिए क्या हो जाएगा टू हो जाएगा तो यह में ज्यादा आएगा ना यहां से भी देख सकते हैं और यहां से options की बात आए तो आप यह दो option यहां से हटा सकते है फॉर्मला देख के आराम से लेकिन आपको यह याद रख लेना है कि wave winding में high voltage low current winding होती है और lap winding होती है तो इस तरह से आप विल्कुल बिना देखें इस question को टिक कर सकते हैं option A correct answer हो जाएगा आपका next question देखते हैं कि what is the increase in the torque expressed as percentage of initial torque if the current drone by a DC series motor is increased from 10 ampere to 12 ampere और यहां पर आपको यह भी ध्यान में रखना है कि आपका saturation जो है saturation को क्या किया गया है neglect किया गया है यहां पर ठीक है saturation को include नहीं कर रहे हैं तो saturation को include नहीं करते हैं तो आपको DC series motor के characteristics जो मैंने पढ़ाये थे आपको काफी दिनों पहले पढ़ा दिये थे उसके अंदर मैंने बताया था आपको speed or torque में क्या relation होता DC series motor में हो या फिर DC sun motor में हो किसी भी motor की बात करें मैंने सारे characteristics आपको पढ़ा रखे हैं तो अगर आपको देखना है तो वह देख सकते हैं वहां पर तो यहां पर देख लेते हैं क्या होता है ने सिंपल आगर टोर की बात करें तो टोर। टॉर्पोसणल significa अबदी शिरीज मोटर की बात करें तो covered सीषी मोटर में क्या हो जाता आपका κलाई इसकी पॉर्पोस्णल वह जाता है au dc के मोटर के अंदर क्या होते है कि अगर में पर खुक्त की बात करें तो संट में फ्लक्स ग्लक के हो जाएगा तो क्या हो जाएगा तो ऑग्या हो इस कुर्ण कर लीजे हैं कि यहां से तोर्क का जाएगा आपका बता सकते हैं हैं से कि आपका 952 टीटू आप zag लीजिये यहाँ पर T2 upon T1 क्या हो जाएगा आपका T2 क्या हो जाएगा 144 आई यह स्क्वाइर है न वो T1 क्या हो जाएगा 100 तो अगर आप इसको यहाँ से करेंगे तो यह क्या हो जाएगा आपका 1.44 ठीक है T2 equal to क्या जाएगा 1.44 T1 तो यहाँ पर लिख सकते हैं T2 equal to 1.44 T1 ठीक है यह आगया आपका T2 यहाँ से आपने सोल किया है T2 किस तरह से आया आपका ठीक है और यह आपका basic formula है कि आपका 5 और आई यह किस तरह से DC series motor के अंदर टोर्क और करंड में क्या relation होता है अब यहाँ से T2 आ गया आपका 1.44 T1 तो आप यहाँ से क्या निकालना आपको percentage निकालना है initial टोर्क से तो यह क्या हो जाएगा आपका T2 minus T1 अपोन T1 इंटू 100 कर लीजी ठीक है अब यहाँ पर आप T2 और T1 की वेल्यू पूट करें T2 आ जाएगा 1.44 T1 और T1 है यह आपका तो यहाँ से अगर आप वेल्यू फाइंड आउट करेंगे तो आपका आप्सण डी करेक्ट आंसर आजाएगा 44% करके नेक्स क्यों संदेखते हैं कि इप दा आर्मेचर करन्ट इज इंक्रीज टू डबल इस प्रिविएस वेल्यू एंड टाइम आफ कम्यूटेशन इस हाल्ड हाव विल दर यक्टेंस वोल्टेज वेरी हार में चर्ण को क्या कर पर यहां पर तो यह जाएगा 2 into ia1 ठीक है है उसको क्या कर दिया है टी-2 है यह हो जाएगा टी-2-1पन-2 ठीक है अब आई ये टू पता है टाइम पता है कितना हो गया प्रिवियस का तो रियक्टेंस वोल्टेज कितना हो जाएगा तो आपको फॉर्मुला पता होना चाहिए रियक्टेंस वोल्टेज का रियक्टेंस वोल्टेज जो वी यार होता है उसको किस तरह से लिखते हैं माइनस का कि यहां पर लिख सकते हैं आप आई यह आपका हो जाएगा आई यह टाइम हो जाएगा आपका टी बाई टू तो यहां से यह टेंस वोल्टेज के आजाएगा आपका यह आजाएगा ल, ड, आई टू क्या हो गहाँ टू आई टू आज जाएगा तो यह आजाएगा आई टू कि इन्तू आई वन इंटू करके फोर टाइम सय हो एहां पे क्या जायेगा इसका फॉर ताइमस जाए गों स्टी जो है करेक्ट आनसर हो जाएगा इट वील-बिकम-फो ताइमस ठीक है फॉर ताइमस पताच मिल आपको केसं आए आपके पॉर ताइमस नेक्स कुछेशन देखते हैं यह जन्रली यूज्ट फोर विच वन ओप फॉलोइंग, फीजवर फ्लक्स मेथड उता, आपको स्पीड कांट्रोल मेथड पढ़ा है, मैंने आपको बता रहे हैं, सारे स्पीड कंट्रोल मेथड किस तरह के होते हैं, field flux method में क्या होता है या फिर उसकी बात करें आर्मेचर कंट्रोल की यह सब की बात करें तो सारे method मैंने बता रहे हैं आपको तो field flux method अगर यूज कर रहे हैं तो क्या हो जाएगा मतलब किस तरह का है इसके अंदर generally किसके लिए यूज में लिया जाता है options दे रहे हैं आपके ह li walking फेलड फ्लक्स कि अगर यहां पे बात करें हम तो field flux method में क्या होता है आप अगर को निकालना है यहां पर तो speed का क्या होता है speed proportional to 1 upon 5 होती है हमारी आप अपलत में के field flux method में क्या करते हैं हम spreading यहां पर तो flux को वीक करेंगे तो क्या हो जाएगा अगर flux weak हो रहा है तो speed हमारी increase होगी तो ये तो आप निकाल सकते हैं कि above waste speed होगा method तो below speed वाले जो है ये वाले cancel हो जाएंगे आपके बचेंगे दो अब वाले जिसके अंदर constant torque या constant horse power drive अब आपको पता है कि torque जो है वो किसके proportional में होता है torque जो है depend करता है flux के उपर तो constant torque तो हो नहीं सकता है क्योंकि flux को vary कर रहे हैं तो ये torque क्या हो जाएगा है यहाँ पर variable हो जाएगा तो इसका मतलब क्या है हमारा constant horse power drive है तो option d correct answer हो जाएगा यहाँ पर next question देखते है when is the mechanical power developed by a DC motor is maximum DC motor में maximum power कब होती है क्या इसकी condition होती है DC motor के अंदर सबसे man condition जो बात करते हैं वो यही होती है कि maximum power कब होती है mechanical power developed जो होती है maximum कब होती है तो यह आपकी होती है जब back emf जो होता है क्या होता है eb equal to v upon 2 तो इसमें क्या हो जाएगा back emf is equal to half the applied voltage option c correct answer हो जाएगा काफी important question है काफी बार exam में पूछा जाता है इसके अलावा जब आपकी mechanical power developed maximum होती है तो efficiency कितनी होती है है वह मैंने last measurement वाले mcq series में भी कराई है आपको measurement का test के solution जो discuss किये थे तो जब mechanical power developed maximum होती है तो efficiency हमारी होती है 50% तो efficiency क्या हो जाएगी आपकी 50% ठीक है efficiency को कैसे denote करते है ठीक है तो दो question यहां से पढ़ सकते हैं एक तो आपका क्या होता है back EMF is equal to half the applied voltage और efficiency जो है 50% हो जाएगी नेक्स क्वेशन है एट पॉल DC generator has a simple wave wound आर्मेचर containing 32 coils of 6 turns each its flux per pole is 0.06 वेबर दा मसीन इस रनिंग एट 250 rpm दा induced r major voltage is क्या निकालना है हमें induced r major voltage निकालना है तो आपको पता होगा induced r major voltage की क्या formula है अभी मैंने थोड़ी दर पहले भी बता है आपको फिर से बता देती हूं यह होता है अब यहां पर क्या हो जाएगा हमारा हर एक चीज की value देख लीजिए कि आपको पता है क्या तो n क्या है आपकी speed है यह आपके 120 rpm p क्या है नमरो पोल है तो फ्लक्स क्या है आपका आपका नमरो पैरलल पात तो वेव बाइंडिंग यह नमरो पैरलल पात टू हो जाएगा बचा आपका क्या है यहां पेです नम्मर ओफ घेक्टर जो हमें नहीं दे रखें तो हम्हें पहले क्या अबएंद करना है प्यम्हेंभ यिकाई नवफ योद to एक टर्न्स कितने है इच में सिक्स टर्न्स ठीक है अब आपको यह पता होना चाहिए कि एक टर्न में नमबर ओफ कंड़क्टर कितने होते हैं यहां पर लिख देते हूं हमें number of conductor जैद आपको पता है conductor है in each turn one turn कितना होता है जब आपको यह नहीं पता है कि number of conductor कितने होते है एक turn में तो आप किस तरह से उसको soul करेंगे तो आपको यह याद रखना है कि number of conductor in one turn is two अब आपके six turns है तो कितने conductor हो जाएंगे six into two तो यह हो जाएंगे twelve conductor ठीक है एक coil के अंदर आपके यह मतलब आगे twelve conductor आपके पास total कितनी coils है, 32 coils है न total number of conductors यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका जैड हो जाएगा 32 into number of turns six into number of conductor in one turn two, तो कितना हो जाएगा आपको इसको calculate करके निकाल सकते हैं और यह जो जैड की value आ गई है हमारी उसको आप वहाँ पर put करें six into two twelve लिख लो इसको तो आप इसको जो है solve कर लेना यहाँ पर कितना आ रहा है ठीक है यह आ गया अब यहाँ पर हम value put कर देंगे इसके अंदर तो यह क्या हो जाएगा यहां से सारी चीज़ों पता चल गई है हमें अब तो n क्या है अपना 250 rpm है नमरों पोल्स कितने हैं हमारे 8 है फ्लक्स कितना है 0.06 अपन 60 इंटू नमरों पैरलल पात है और जैड हमने निकाले अभी 32 इंटू 12 ठीक है तो इसको आप solve करेंगे तो आपकी value आ जाएगी तो option यहां पर क्यों सा correct answer आ रहा है सी जो है correct answer है आपका 384 वोल्ड इसको solve कर चकते हैं आप इको यहां पर जो solve कर लेंगे तो value आपको पता चल जाएगी next question देखते हैं कि एफ़ोर पॉल डीसी जनेरेटर इस रनिंग आइट 1500 आर्पियम दफ्रिक्वेंसी ओफ करंट इंद आर्मेचर winding is क्या दे रखा हमें नमरों पॉल्स दे रखे पी कितना है 4 है स्पीड दे रखी है अपनको 1500 आर्पियम कि हमें क्या चाहिए फ्रिक्वेंसी चाहिए यहां पे ठीक है आपको पता बरन स्पीड क्या होती है 120 एंट ऐफ अपों पर एंपों पता है पी पता है 120 तो पता ही है तो आप क्या निकाल सकते हैं यहांसे should not निकाल सकते हैं एफ क्या हो जाएगा आपका कि फिप्टीन हंड्रेड इन्टू नमरों पोल्स कितने हैं फोर अपोन में 120 है ठीक है तो आपके उप्शन यह जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा फिप्टी हर्ट जिसका उप्शन हो जाएगा आने के संद्गी फ्रेड आशटी इक्रीन इसका घ्रलिस करेंज उला में इसद्ग केां त्रेक्टर्स के ऊप्शन हो टीक स्न दें सकता है काफी बार क्योंकि हमें नॉर्मली यह पता रहता है से साइनोसोडल है ट्राइंगूलर यह सब तो ट्रेपेजोडियल आपको याद रख लेना है यहां पर तो हमारे क्वेशन आइधिंग सारे हो चुके हैं नमरों टेन नमरों फुटे तो यहां पर हमने सारे डिसकस क सारे मैंने जो डिसी मशीन के अंदर नॉर्मल क्वेशन बनते थे जैसे जनरेटर पर कराए हैं तो वैसे सेम आप मोटर पर कर सकते हैं अगर मोटर पर करवाए हैं तो वैसे सेम जनरेटर पर कर सकते हैं एक क्वेशन थोड़ी बहुत चेंज हो जाएंगी बाकी सारी चोटे चोटे questions सब मैंने solve करवाए हैं वहाँ पर तो वो देख सकते हैं आप dc series dc machine की mcq series ठीक है total hundred number of questions मैंने वहाँ पर discuss करे थे आपके साथ इसके अलावा बीच-बीच में से यह मैं test series करवार हुआ हूँ जो question बच गए है या चोटे मोटे question है वो सारे यहां पर include हो जाएंगे आपके तो आज के लिए इतना ही अगर वीडियो यूजफू लगे तो लाइक कीजिए चैनल को subscribe कर लीजिए और आने वाले वीडियो के लिए बैल आइकन प्रेस कर लीजिए और चैनल सब्सक्राइब न इतना ही thank you so much and have a nice day